Hi welcome to this video इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Remainder Theorem और इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है? सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था ये वाला एक्सप्रेशन कि डिविडेंड जो होता है is equal to divisor into quotient plus remainder right ये याद है? ठीक है? सो, अगर मैं तुम्हें बोलता हूँ कि मेरे पास एक पॉलिनोमियल है लेट से कोई पी एक्स पॉलिनोमियल है कोई भी पॉलिनोमियल है उसको मैं x minus some number x minus a से डिवाइड कर रहा हूँ। ठीक है? तो ये हमारा क्या हो गया? इसको मैं डिवाइड कर रहा हूँ तो ये हो गया मेरा डिविडेंड लेट से डी डी और ये क्या हो गया मेरा डिवाइजर राइट तो इस एक्सप्रेशन में मैं डाल दूँ तो क्या आ जाएगा मेरा? P x equals to x minus a into quotient plus remainder ठीक है? नाउ मैं तुमसे एक बात पूछता हूँ कि रिमाइंडर में x की मैक्सिमम पावर कितनी होगी? सोचो। इस केस में जो रिमाइंडर है उसमें x की कितनी मैक्सिमम पावर होगी? इसमें एक्चुअली x की पावर मैक्सिमम ज़ीरो ही होगी तो इसमें x होगा ही नहीं एक्चुअली क्यों? क्योंकि हम जो डिवाइजर है उसमें x की मैक्सिमम पावर कितनी है? वन है राइट तो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि रिमाइंडर में x की पावर कम होती है डिवाइजर में जितनी x की पावर होती है राइट सो अगर डिवाइजर में x की पावर मैक्सिमम वन है तो रिमाइंडर में x की पावर मैक्सिमम ज़ीरो होगी। तो मतलब x actually होगा ही नहीं इसमें। So r will be a constant clear है? सो, r इसमें कांस्टेंट होगा हमेशा। अगर हम किसी पॉलिनोमियल को इस एक्सप्रेशन से डिवाइड करते हैं x minus ए से तो r हमेशा कांस्टेंट होगा। ठीक है? तो x की वैल्यू जो मर्जी हो r हमेशा कांस्टेंट रहेगा। समझ आ रही है यहाँ पे तो x x variable ही है। ठीक है? नाउ अगर मैं इसमें x का इक्वल टू a डाल दूँ, ठीक है? तो पॉलिनोमियल लेट से मैं कैलकुलेट करता हूँ पॉलिनोमियल की वैल्यू कितनी होती है a पे, ठीक है? तो p में a डाल देता हूँ तो यहाँ पे x हर जहाँ पे भी x आ रहा है वहाँ पे a डाल देता हूँ। So a minus a into q q में भी कुछ x होंगे बट वो भी मैं नहीं डाल रहा हूँ for the time being now r में कुछ x नहीं होंगे, मुझे पक्का पता है राइट r एक कांस्टेंट होगा, ठीक है? Now a minus ए क्या हो जाएगा? ज़ीरो अब क्वेश्चन में चाहे जितने मर्जी x हो, उसमें कोई भी x, कोई भी वैल्यू आए उसमें x को ये डाल के अल्टीमेटली वो ज़ीरो से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये हमेशा क्या हो जाएगा? ज़ीरो राइट प्लस r एक कांस्टेंट मेरे पास रह गया, ठीक है? तो मैं देख पा रहा हूँ कि पी ए इक्वल्स टू कितना आ रहा है? आर ठीक है, तो जो मेरा ओरिजिनल पॉलिनोमियल है, लेट से p x equals to x four minus three x square plus x plus one, let से ये मेरा एक पॉलिनोमियल है, इसको मैं डिवाइड करता हूँ x माइनस टू से, तो इसका क्या रिमाइंडर आएगा? नाउ x माइनस टू से अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ तो मुझे पता है कि कुछ ना कुछ क्वोशेंट तो आएगा, ठीक है, प्लस कुछ रिमाइंडर आएगा। ना वो जो रिमाइंडर है मुझे पता है वो एक कांस्टेंट होगा, वो x के साथ चेंज नहीं करेगा, ठीक है। तो मैं x की वैल्यू कुछ भी ले लूँ रिमाइंडर हमेशा सेम रहेगा, ठीक है। तो अगर मैं x की वैल्यू टू ले लेता हूँ तो क्या होगा? सो पी टू इस पूरे एक्सप्रेशन में, इस पूरी इक्वेशन में डाल देता हूँ x की value two, two minus two into Q. अब q मुझे पता नहीं है, बट q मुझे चाहिए भी नहीं क्योंकि टू माइनस टू से जीरो से मल्टीप्लाई करके q तो जीरो होने वाला है। प्लस आर, आर मुझे पता है कुछ कांस्टेंट है पर मुझे नहीं पता अभी क्या है, ठीक है। तो पी टू क्या आएगा? पी एक्स में अगर मैं x की जगह टू डाल देता हूँ तो जो भी आएगा वो पी टू होगा। वो कितना आएगा? Two raise to power four minus three into two raise to power two plus two plus one, ठीक है, इक्वल्स टू आर। तो आर क्या आ गया मेरा? Sixteen minus twelve plus two plus one which is equals to seven. तो जब मैं इस पॉलिनोमियल को x माइनस टू से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर मेरा सेवन आएगा। ये तुम वेरीफाई भी कर सकते हो, ठीक है। वेरीफाई करना है तो लेट्स इसको वेरीफाई करते हैं। सो x माइनस टू से मैं डिवाइड करता हूँ x raise to power four minus three x square plus x plus one. तो कैसे डिवाइड करना है? x को देखना है और एक्स फोर को देखना है, तो क्या आ जाएगा? एक्स क्यूब। एक्स क्यूब को ऊपर भी लिख सकते हो, एक ही बात है, ठीक है। तो एक्स क्यूब आ गया, तो एक्स फोर एक्स से मल्टीप्लाई करा, फिर माइनस टू एक्स क्यूब, तो यहाँ पे तो एक्स क्यूब है नहीं तो इसको अलग से लिखना पड़ेगा, माइनस टू एक्स क्यूब, ये हो गया माइनस, ये हो गया प्लस। सो अब मैं फिर से बड़ी पावर को आगे लिख लेता हूँ, ये पूरे तीनों तो नीचे उतर जाएंगे, minus three x square plus x plus one, ठीक है। अब x को देखना है और टू एक्स क्यूब को देखना है। टू एक्स क्यूब को मैं x से डिवाइड करूंगा तो क्या आ जाएगा? Two x square. So two x cube, फिर मैं x से मल्टीप्लाई करा तो टू एक्स क्यूब हो गया, minus four x square, minus four x square, ये कट गया, ये प्लस हुआ, ये x square plus x plus one, ठीक है। नाउ एक्स को देखना है और एक्स स्क्वायर को देखना है, तो एक्स आ जाएगा, तो x square minus two x ठीक है? तो ये कट गया, ये प्लस हो गया थ्री एक्स प्लस वन अब x को देखना और थ्री एक्स को देखना तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? थ्री ठीक है? So three x minus six ये कट गया, ये प्लस हो गया, ये सेवन आ गया। देखा? सेवन रिमाइंडर आ रहा है। तो हमेशा ये चीज़ होल्ड करेगी। वैसे तो मैंने तुम्हें लॉजिकली भी समझा दिया क्यों हमेशा ये हमेशा होल्ड करेगी, क्योंकि इस इक्वेशन में हम डाल रहे हैं इक्वेशन तो हमें पता ही है कि वैलिड है कि कि dividend equals to divisor into quotient plus remainder तो अगर हम इस एक्सप्रेशन को ज़ीरो बना देते हैं तो डिविडेंड क्या हो जाएगा? रिमाइंडर के इक्वल हो जाएगा। तो पी ए क्या हो जाएगा मेरा? रिमाइंडर हो जाएगा। ठीक है तो ये हमारी Remainder Theorem है। ठीक है, जो हमने अभी तक समझा है। तो Remainder Theorem क्या कहती है कि अगर हमारा पी एक्स एक पॉलिनोमियल है of degree greater than और equal to one so polynomial की डिग्री जो होनी चाहिए कम से कम वन होनी चाहिए राइट कम से कम एक लीनियर पॉलिनोमियल तो होना चाहिए, कम से कम एक्स की पावर वन तो होनी चाहिए, क्योंकि हम x माइनस ए से डिवाइड करना है। अगर x की पावर वन भी नहीं है तो फिर हम x माइनस ए से डिवाइड नहीं कर पाएँगे right So px is a polynomial degree greater than equal to 1 and a be any real number, a कोई भी रियल नंबर है। Then if px is divided by linear polynomial x minus a, तो px को हमने x minus a से डिवाइड करा तो रिमाइंडर क्या आएगा? Pa ठीक है? तो यही हमने अभी तक पढ़ा। So this is what remainder theorem says. ठीक है? Now let's look at the first question. तो ये सारे क्वेश्चन ncert से हैं मतलब इसमें से पहले तीन क्वेश्चन ncert से हैं, फोर्थ क्वेश्चन नहीं ncert से। But most of the question जो हमारे इस वीडियोस में होते हैं सारे ncert से होते हैं, most most of them. So first question is find the remainder when this polynomial is divided by this. तो हमारा px क्या है, हमें जिसको डिवाइड करना है, x cube plus three x square plus three x plus one, और हमने किससे डिवाइड करा है? X प्लस वन से। ठीक है, हमें पता है जब हम x माइनस ए से डिवाइड करते हैं तो हमारा जो रिमाइंडर क्या आता है, पी ए आता है, यूजिंग Remainder Theorem, राइट। तो हम x प्लस वन से डिवाइड कर रहे हैं, x माइनस समथिंग से डिवाइड नहीं कर रहे हैं। बट क्या हम इसको x माइनस समथिंग लिख सकते हैं? X माइनस वन को हम ऐसे लिख सकते हैं, x minus minus one, right. So इस केस में ये क्या हो गया, माइनस वन। सो अगर हम इसका रिमाइंडर निकालना है तो p माइनस वन निकालेंगे, तो माइनस वन का cube plus three minus one का square plus three minus one plus one. तो ये क्या आ गया, minus one plus three minus three plus one equals to zero. ठीक है, तो इस केस में रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ गया।
वैसे ही सेकंड कर लेंगे, सेकंड में ए क्या आएगा? वन बाय टू, तो इसमें वन बाय टू डाल देंगे सारे x की जगह। इसमें क्या होगा? इसमें सिर्फ x है तो x माइनस ज़ीरो एक तरह से, राइट। तो इसमें ये क्या हो गया? ज़ीरो, ठीक है। इसमें क्या है? X प्लस पाई, तो इसे हम x माइनस ए की फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं? X minus minus pi, right. तो इसमें a क्या हो गया? माइनस पाई। तो हमें क्या निकालना है? P ऑफ माइनस पाई। तो इसमें माइनस पाई डाल दोगे सारी जगह, माइनस पाई का cube plus three minus pi का square plus three minus pi plus one. तो ये जो भी वैल्यू आ जाएगी, क्या आ जाएगी? Minus pi cube plus three pi square minus three pi plus one, ठीक है, ये वैल्यू आ गई। नाउ फिफ्थ कैसे करेंगे? इसमें तो हमारे पास x माइनस ए की फॉर्म है ही नहीं, इसमें तो टू एक्स है एक्चुअली। तो इसको कैसे करेंगे? नाउ यहाँ पे ना तुम्हें थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग पता होनी चाहिए कि हमने Remainder Theorem जो हम अप्लाई कर रहे हैं वो कैसे आ रही थी। तो हम कैसे कर रहे थे कि हमारा जो हम जिस पॉलिनोमियल को पी एक्स को x माइनस ए से डिवाइड कर रहे थे, राइट, तो हम कैसे लिख लेते p x equals to x minus a into some quotient plus remainder, right. तो हम कहते थे कि हम x इक्वल टू ए पे निकालेंगे तो ये तो एक्सप्रेशन पूरा ज़ीरो हो जाएगा, तो p a equal to r हो जाएगा, राइट। हमारा ये तरीका होता था कि हमें बेसिकली हम इसको ज़ीरो कर देते थे, राइट, क्योंकि x हम a ले लेते थे। नाउ इस केस में क्या है हमारा केस, हम पी एक्स जो हमारा है उसको हम इससे डिवाइड करना है, तो कुछ क्वोशेंट आएगा और कुछ रिमाइंडर आएगा, और रिमाइंडर क्या होगा? कांस्टेंट होगा, x के साथ चेंज नहीं करेगा। तो अगर हम किसी तरह यहाँ पे कुछ ऐसी x की वैल्यू ले लें जिससे ये ज़ीरो हो जाए, तो ये अगर ये ज़ीरो हो गया तो ज़ीरो इंटू क्यू भी ज़ीरो हो जाएगा। तो फिर again p of that x की value will be equal to r, जिस पे ये ज़ीरो हो रहा है, राइट। कुछ ऐसी x की वैल्यू लेनी है जिससे हम ये ज़ीरो हो जाए, फिर उस x की वैल्यू पे जो भी पी एक्स आएगा वो हमारा r हो जाएगा, राइट। तो कौन सी x की वैल्यू है जिसपे five plus two x zero हो जाता है, तो निकाल लेते हैं five plus two x equal to zero, two x equals to minus five, x equals to minus five by two. तो x equals to five minus five by two पे five plus two x zero हो जाता है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, p minus five by two निकालते हैं, तो क्या आएगा, five plus two minus five by two into q plus r. तो p minus five by two यहाँ से निकालोगे, इसमें x की जगह सारा माइनस फाइव बाई टू डाल दो, माइनस फाइव बाई टू का cube plus three minus five by two का square plus three minus five by two plus one equals to, now ये क्या आ जाएगा, five plus two into minus five by two, so two से टू कट जाएगा, फाइव माइनस फाइव जीरो आ जाएगा और आर, सो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, इस पूरे को सॉल्व करके जो वैल्यू आएगी वो हमारी आर की वैल्यू होगी। क्लियर है? वो रिमाइंडर है हमारा। ठीक है, कुछ डाउट्स हो तो कमेंट्स में पूछ लेना। नाउ सेकंड क्वेश्चन इज कि नाउ हमें ये पॉलिनोमियल है हमारा, इसको हमने x माइनस ए से डिवाइड करना है। ठीक है, तो रिमाइंडर क्या होता है जब हम x माइनस ए से डिवाइड करते हैं, P A, right, using remainder theorem. तो रिमाइंडर ये होगा, तो इसमें पी ए निकाल लेते हैं कितना आ रहा है, a cube minus a into a square plus six a minus a, right, so a cube minus a cube plus five a, so ये आ गया हमारा फाइव ए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ए की टर्म्स में रिमाइंडर निकाला है। ठीक है, क्योंकि हम, हमें पता तो है नहीं ए की वैल्यू क्या है, तो हम उससे हम इसमें नंबर नहीं निकाल सकते, तो फाइव ए ही हमारा आंसर है। ठीक है, नाउ इसमें हमें क्या करना है, check whether this, this, this is a linear polynomial, right, जिसमें x की पावर मैक्सिमम वन है, is a factor of this. तो हमें चेक करना है ये इसका फैक्टर है कि नहीं है। तो कैसे पता लगता है कि कोई किसी का फैक्टर है, बताओ। अगर मैं इसको इससे डिवाइड करूं, लेट से ये हमारा पी एक्स है और ये हमारा जी एक्स है, तो अगर मैं पी एक्स को जी एक्स से डिवाइड करूं तो कब कैसे पता लगेगा कि ये फैक्टर है कि नहीं है जी एक्स? अगर रिमाइंडर ज़ीरो आता है, राइट, अगर रिमाइंडर ज़ीरो आएगा तो मतलब ये मेरा फैक्टर है इसका, जी एक्स फैक्टर है पी एक्स का, और अगर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आता तो मतलब जी एक्स फैक्टर नहीं है। तो अगर मुझे देखना है कि इसका जो रिमाइंडर है वो कितना आता है, राइट, तो अगर मैं जब मैं पी एक्स को जी एक्स से डिवाइड करूँगा तो ये मेरा क्या हो जाएगा, पी एक्स डिविडेंड हो जाएगा और ये डिवाइजर हो जाएगा। तो मुझे पता है कि इनमें रिलेशनशिप क्या होता है, so P x equals to g x into some quotient आएगा, लेट से वो क्यू एक्स आता है और कुछ रिमाइंडर आएगा, लेट से वो आर एक्स आता है। तो क्यू एक्स आर एक्स की जगह तुम क्यू और आर भी लिख सकते हो, अल्टीमेटली एक ही बात है। नाउ आर एक्स में बस एक चीज़ ध्यान रखने वाली है कि आर एक्स बेसिकली यहाँ पे आर एक्स क्या होगा, एक कांस्टेंट ही होगा। क्यों, हमने जो जी एक्स है हमारा वो क्या है हमारा सेवन प्लस थ्री एक्स है, एक लीनियर पॉलिनोमियल है जिसमें एक्स की मैक्सिमम पावर कितनी है, वन है। तो आर एक्स क्या होगा? आर ही होगा, सिर्फ एक कांस्टेंट होगा कुछ, ठीक है। इतना क्लियर है? क्यों कांस्टेंट होगा? क्योंकि इसमें x की पावर मैक्सिमम वन है तो रिमाइंडर में x की पावर मैक्सिमम जीरो होगी, तो ये कांस्टेंट ही रह जाएगा, ठीक है। नाउ तो ये आ गया हमारे पास एक्सप्रेशन, ठीक है। तो पी एक्स हमारा क्या है? Three x cube plus seven x, ठीक है। नाउ इसमें अगर मैं x की पावर, सॉरी, इसमें अगर मैं किसी कोई ऐसी x की वैल्यू डाल दूं जिससे ये ज़ीरो हो जाए तो क्या होगा? ये मैं पूरा ज़ीरो हो जाएगा। तो जो भी रिमाइंडर आएगा वो इसमें जो x की पावर वो डाली, जो उसमें x की वैल्यू वो डाली होगी वो मेरा रिमाइंडर आ जाएगा। और मुझे रिमाइंडर ही तो चेक करना है कि रिमाइंडर अगर ज़ीरो है तो ये फैक्टर है, और अगर रिमाइंडर अगर नॉन ज़ीरो है तो ये फैक्टर नहीं है, राइट। सो अब मुझे ये ज़ीरो करना है क्योंकि ये मुझे अननोन है तो इसको मुझे हटाना है। तो अगर मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ तो ज़ीरो इंटू समथिंग ज़ीरो ही हो जाएगा, तो हट जाएगा। तो सेवन प्लस थ्री एक्स मुझे देखना है ज़ीरो कब होता है, कौन सी ऐसी एक्स की वैल्यू है। तो थ्री एक्स क्या आ गया मेरा minus seven x equals to minus seven by three. तो x equals to minus seven by three पे ये ज़ीरो हो जाता है। तो मैं x equals to minus seven by three डाल देता हूँ। So three into minus seven by three का cube plus seven into minus seven by three equals to seven plus three into minus seven by three into q x plus r, ठीक है। सो ये क्या आ जाएगा मेरा minus three forty three by nine, ये तुम कैलकुलेट कर सकते हो, minus forty nine by three equals to ये ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है, आर। सो आर जो आ जाएगा वो ये वाली वैल्यू आ जाएगी। अब ये नॉन ज़ीरो आ रही है, तुम इसे सॉल्व करोगे तो बेसिकली नॉन ज़ीरो आएगा ये, ठीक है। नॉन ज़ीरो है तो इसका मतलब क्या है, ये this is not a factor of this. So g x क्या है हमारा, पी एक्स का फैक्टर नहीं है, तो आंसर इज नो, ठीक है। Now this is the last question. तो इसमें हमें क्या दिया हुआ है कि if r one is the remainder when this is divided by x plus one. So ये हमारा एक पॉलिनोमियल है, लेट्स से इसको हम पी एक्स बोल देते हैं। इसको हमने x प्लस वन से डिवाइड करा तो रिमाइंडर क्या आएगा हमारा, हमने एक तरह से इसको x माइनस माइनस वन से डिवाइड करा, राइट। तो रिमाइंडर आर वन क्या होना चाहिए हमारा, p of minus one which is minus one raise to power four minus three minus one raise to power three plus minus one raise to power two plus a, कितना आ गया one plus three plus one plus a equals to five plus a. तो ये हमारा आ गया आर वन।
और आर टू क्या आएगा हमारा? पी वन, लेट्स से ये हमारा जी एक्स है, सो ये क्या आ जाएगा? जी वन, राइट, क्योंकि इसको हमने एक्स माइनस वन से डिवाइड करा था तो जी वन आएगा। सो इसमें वन डाल देते हैं, one raised power four plus one raised power three minus a one raised power one plus one minus a plus one equals to three minus a. ठीक है, आर टू ये आ गया। अब हमें पता है R one plus R two कितना है, nine, sorry R one plus two R two nine है। सो आर वन कितना है, five plus a plus two R two three minus a equals to nine. So five plus a plus six minus two a equals to nine. So आ गया eleven minus a equals to nine, so a equals to eleven minus nine equals to two. So ये आ गया हमारा a equals to two is the answer. ठीक है, सिंपली हमने Remainder Theorem यूज करी है यहाँ पे। ठीक है, so that is it for this video. Thank you very much for watching. Bye bye.